हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो? I hope बहुत अच्छे होंगे। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं class 9 chapter number 3 coordinate geometry. इस वीडियो में हम सबसे पहले तो पूरे के पूरे चैप्टर का इंट्रोडक्शन करेंगे और साथ में करेंगे एक्सरसाइज 3.1। बिल्कुल छोटा सा चैप्टर है और दो तीन चीजें हैं सीखने की, अगर वो अच्छे से सीख ली ना तो इस एक्सरसाइज के अंदर से, इस चैप्टर के अंदर से जो भी क्वेश्चन आएगा ना, आप चुटकियों में सोल्व आउट कर लोगे। और ये बेसिक चीजें अगर आपने अच्छे से पकड़ ली तो आगे क्लास जो आएगी, क्लास टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ, उसमें भी Coordinate Geometry का जो भी कंसेप्ट होगा ना, आप चुटकियों में सोल्व आउट कर लोगे। अब सबसे पहले बात करते हैं बच्चों Coordinate Geometry, जो कि हमारा चैप्टर का नाम है, उसका मीनिंग क्या होता है। अब आप कहीं भी चले जाते हो, आपसे कोई भी मान लो टीचर मिल गया कोई, या फिर कोई आपसे ज्यादा नॉलेजेबल पर्सन मिल गया, आपके रिलेटिव मिल गए, वो पूछ लेते हैं बेटा Coordinate Geometry आती है? आप कंफ्यूज हो जाते हो, ये Coordinate Geometry क्या होती है भाई। कई बार अलजेब्रा पूछ लेता है, अलजेब्रा आता है, आप उसमें कंफ्यूज हो जाते हो। तो Coordinate Geometry का एग्जैक्ट मीनिंग क्या होता है पहले वो समझो। कोऑर्डिनेट का मतलब होता है लोकेशन, ज्योमेट्री का मतलब होता है शेप। किसी भी शेप साइज की कोई ऑब्जेक्ट है उसकी एग्जैक्ट लोकेशन को डिफाइन करना क्या कहलाता है, हमारा Coordinate Geometry कहलाता है। अब एग्जांपल देखो, मान लो आपका घर है, कोई लोकेशन पे होगा, नियर बाय कोई स्कूल है उसकी भी लोकेशन होगी, कोई हॉस्पिटल है, कोई मंदिर है, उन सबकी क्या होगी, एक लोकेशन होती है, ठीक है। उसकी शेप के बारे में स्टडी करना, उसके बारे में डिफाइन करना, उसकी डायमेंशंस के बारे में बताना, कोई ऑब्जेक्ट है वो सॉलिड है या नहीं है, वो चीजें बताना, सारी की सारी चीजें किसके अंदर आती हैं, Coordinate Geometry के अंदर, ठीक है। बात आ गई समझ में। अब मेन चीज है यहां पे लोकेशन ऑफ ए शेप, उसको डिफाइन करना ही हमारी Coordinate Geometry है। अब भाई चैप्टर नंबर 1 के अंदर हमने एक चीज पढ़ी थी, locating a point on a number line. अगर आपको कोई भी एक पॉइंट दे रखा है और कोई वैल्यू दे रखी है और उसको नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करना है, तो वो भी तो लोकेटिंग हो गया एक तरीके से, तो वो आप आसानी से कर लेते थे। एक नंबर लाइन रिप्रेजेंट करते, बनाते, सेंटर में जीरो पॉइंट लेते, right side positive, left side negative value ले लेते। अब जैसे आपको मान लो यहां पे 4 को रिप्रेजेंट करना होता तो आप क्या करते भाई, राइट साइड में 4 पे जाते और इस प्रकार से सर्कल कर देते। तो इस लोकेशन पे हमने क्या कर दिया भाई, आइडेंटिफाई कर लिया कि 4 यहां पे रहेगा हमारा, लोकेट कर दिया। अब मान लो आपसे पूछ लेता कि माइनस फाइव को रिप्रेजेंट करो, तो लेफ्ट साइड आते माइनस फाइव आपको दिखते ही यहां पे भी आप इस प्रकार से सर्कल कर देते कि माइनस फाइव भी लोकेट कर दिया। तो ये थी हमारी सिंपल सी बात जो कि हमने चैप्टर 1 के अंदर सीख ली थी। अब Coordinate Geometry के अंदर क्या होता है बच्चों, कोई एक पर्टिकुलर फिक्स पोजीशन हमें डिफाइन करनी होती है किसी ऑब्जेक्ट की। देखो कैसे, मान लो मैंने इस बोर्ड के ऊपर एक पॉइंट बना दिया बच्चों इस प्रकार से, और मैंने पूछ लिया आपसे कि बच्चों इस पॉइंट की लोकेशन क्या है, आप क्या बताओगे? जल्दी सोचो माइंड में। आप ये कहोगे सर बोर्ड के लेफ्ट साइड और अपर कॉर्नर में ये पॉइंट बना हुआ है, ऐसे ही तो बताओगे। या तो ये कहोगे कि सर बोर्ड के लेफ्ट साइड ये पॉइंट है, और फिर दूसरी चीज और डिफाइन करनी हो तो क्या कह दोगे कि सर बोर्ड के लेफ्ट साइड है और अपर कॉर्नर में ये बना हुआ है। बट एग्जैक्ट लोकेशन तो आपको नहीं पता चली इसकी कि एग्जैक्ट लोकेशन क्या है। तो उस एग्जैक्ट लोकेशन को हम डिनोट करने के लिए, आइडेंटिफाई करने के लिए या मार्क करने के लिए किसकी हेल्प लेते हैं? प्लेन की हेल्प लेते हैं। और प्लेन के अंदर क्या होती है, हमारी दो एक्सिस यूज की जाती हैं बच्चों किसी भी पॉइंट को रिप्रेजेंट करने के लिए। एक तो होती है हमारी एक्स एक्सिस जो कि हॉरिजॉन्टल एक्सिस होती है, एक होती है वाई एक्सिस जो कि हमारी वर्टिकल एक्सिस होती है। अब दोनों हमारी एक तरीके से नंबर लाइन ही है, उसमें तो सिंगल नंबर लाइन थी, इसमें दो नंबर लाइन यूज हो गई, एक हॉरिजॉन्टल एक वर्टिकल। अब ऐसे ही हमें क्या करना है, जहां पे ये दोनों लाइन आपस में कट करेंगी वो हमारा क्या हो जाता है बच्चों, ओरिजिन हो जाता है, जहां से हम सारे के सारे डिस्टेंस मेजर करते हैं। अब एग्जांपल देखो, यहां पे पहले एक्स एक्सिस पे पिंक वाली लाइन पे ध्यान दो, ये तो हमारा जीरो हो गया, राइट साइड सारी पॉजिटिव वैल्यू, लेफ्ट साइड सारी नेगेटिव वैल्यू। ऐसे ही ब्लू वाली लाइन है, जीरो से ऊपर सारी पॉजिटिव और नीचे हमारी क्या है, नेगेटिव वैल्यू। क्लियर है? अब हम यहां पे रिप्रेजेंट रिप्रेजेंटेशन कैसे करते हैं, तो हमें यहां पे दो चीजों की जरूरत होती है, एक एक्स एक्सिस के पॉइंट की और एक वाई एक्सिस के पॉइंट की, तभी हम किसी पॉइंट की एग्जैक्ट लोकेशन डिफाइन कर सकते हैं। अब देख लो, मान लो मैंने क्या किया भाई, यहां पे एक पॉइंट बना दिया इस प्रकार से। अब मान लो मेरे पास एक्स और वाई एक्सिस ना थी तो आप क्या कहोगे, sir right side of the board है ये पॉइंट, ऐसे ही बोलोगे, और टॉप अपर अपर हाफ में बना हुआ है, बट एग्जैक्ट लोकेशन लेनी है तो एक्स और वाई एक्सिस हमें ड्रॉ करनी पड़ेगी। अब देखो ध्यान से, यहां पे हमने मार्किंग कर ली बच्चों, लाइन दिखाई दे रही होगी इक्वल डिस्टेंस पे, वन टू थ्री फोर फाइव, हमें दिखाई दे रहा है कि फाइव वाली लाइन के ऊपर है ये। ऐसे ही हम वाई एक्सिस पे चलते हैं, वाई पे भी हमें दिखाई दे गया कि फाइव पे है ये, ऐसे ही तो है ना, देखो इस प्रकार से। और यहाँ पे नीचे से देखें तो यहाँ पे भी फाइव पे है। तो इस पॉइंट की लोकेशन क्या हुई, एक्स एक्सिस पे कितना चलना पड़ा, फाइव। तो पहले हम वैल्यू लिखते हैं बच्चों एक्स एक्सिस की, तो हमने लिख दिया यहाँ पे फाइव। फिर वाई एक्सिस पे देखो कितना जाना पड़ा इस पॉइंट के सामने, फाइव, तो फाइव कॉमा फाइव क्या हो गई इसकी लोकेशन। पता चल गया। कोई और पॉइंट लेते हैं, मान लो भाई मैंने पॉइंट ले लिया ये वाला, इसकी लोकेशन हमें बतानी है, तो हमें देखना पड़ेगा भाई पहले तो ये देखो किसके सामने है, फोर के, इस प्रकार से डॉट लगा लिया। फिर वाई एक्सिस में देखो कहां पे है ये, थ्री के सामने, तो हम इसकी लोकेशन कैसे लिखेंगे, पहले एक्स एक्सिस पे कितना चले हम, फोर पॉइंट, वाई एक्सिस पे कितना चले, थ्री पॉइंट, तो फोर कोमा थ्री क्या हो गई, इस पॉइंट की लोकेशन हो गई। तो इस प्रकार से हम किसी भी पॉइंट को लोकेट करते हैं किसी प्लेन के अंदर। समझ में आ गई बात, इतनी चीज क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब इससे आगे आ जाओ, मेन बात जो आती है, वो आ गई हमारी क्वाड्रेंट इन ए प्लेन। अब जो हमारा प्लेन होता है ना, जो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस होती है, वो हमारे प्लेन को फोर पोर्शंस में डिवाइड करती है, चार भागों में डिवाइड करती है। एक तो quadrant first, quadrant second, quadrant third, quadrant four, चार पार्ट हो गए हमारे। अब ये क्वाड्रेंट फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर का मीनिंग क्या है, ध्यान से देखो। हम कोई भी पॉइंट लिखते हैं बच्चों, वो कैसे लिखा जाता है, पहले एक्स एक्सिस और फिर वाई एक्सिस। पहले हम किसकी लिखते हैं वैल्यू, एक्स एक्सिस पे, फिर हम लिखते हैं वाई एक्सिस पे। अब यहां पे ध्यान से देखो बच्चों, जो हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट होगा ना, उसमें एक्स भी पॉजिटिव होता है और वाई भी पॉजिटिव होता है, दोनों की दोनों पॉजिटिव वैल्यू हमारे फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई करती है। फिर आता है सेकंड क्वाड्रेंट। सेकंड क्वाड्रेंट के अंदर फर्स्ट वैल्यू क्या है, नेगेटिव, इसका मतलब एक्स नेगेटिव होगा, वाई हमारा पॉजिटिव होगा। यहां पे ध्यान से भी देखो, ये वाला हमारा कोऑर्डिनेट है, इधर देखो एक्स क्या है, नेगेटिव, और वाई क्या है, पॉजिटिव। तो एक्स नेगेटिव वाई पॉजिटिव कौन से क्वाड्रेंट में होता है, सेकंड क्वाड्रेंट में। अब बात आती है थर्ड क्वाड्रेंट की, ये वाला, इस वाले को कैसे लोकेट करेंगे भाई, एक तो एक्स एक्सिस क्या है, नेगेटिव, और नीचे वाई एक्सिस भी नेगेटिव, तो दोनों के दोनों नेगेटिव किसमें होंगे, क्वाड्रेंट थर्ड में होंगे। क्लियर। आगे चलते हैं क्वाड्रेंट फोर, इसमें आ जाओ भाई, ये लाइन हेल्प करेगी और ये लाइन हेल्प करेगी लोकेट करने में। ये क्या है, पॉजिटिव, तो x की वैल्यू पॉजिटिव, y की वैल्यू नेगेटिव होती है हमारी फोर्थ क्वाड्रेंट में। क्लियर हो गए चारों के चारों क्वाड्रेंट, कौन से में कौन सी वैल्यू पॉजिटिव नेगेटिव होती है, कोई दिक्कत नहीं होगी। आगे चले, चलो भाई नेक्स्ट बात आ गई भाई इंपॉर्टेंट बात। अब आपको ना कई बार एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पॉइंट ना देके, ऐसे एक्स और वाई ना देके आपको बोल देता है एब्सिसा और ऑर्डिनेट। अब आप कंफ्यूज हो जाते हो कि ये एब्सिसा क्या है, ऑर्डिनेट क्या है। ध्यान से देखो, x coordinate is also called as abscissa. जो हमारा एक्स कोऑर्डिनेट होता है ना बच्चों, वो हमारा क्या होता है, एब्सिसा होता है। और जो वाई कोऑर्डिनेट होता है ना हमारा, उसको हम ऑर्डिनेट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ऑर्डिनेट। पता चल गया, एक्स पॉइंट को एब्सिसा, वाई को ऑर्डिनेट बोला जाता है। ये चीज ध्यान रखना, माइंड के अंदर सेट कर लेना। और लास्ट बात देखते हैं भाई, यहां पे हमें मान लो कोई भी पॉइंट दे रखे हो, उनको हमें लोकेट करना हो ग्राफ के ऊपर, तो किस प्रकार से लोकेट किया जाता है वो ध्यान से समझेंगे। मान लो बच्चों मैंने पॉइंट दे दिया minus two comma minus three, इसको बोल दिया कि ग्राफ के ऊपर लोकेट करो। सबसे पहले हमें क्या आइडेंटिफाई करना है बच्चों कि ये पॉइंट हमारा कौन से क्वाड्रेंट में लाई करेगा। ध्यान से देखो, दोनों वैल्यू क्या है, नेगेटिव। दोनों वैल्यू नेगेटिव कौन से में होती है, थर्ड क्वाड्रेंट में। अब यहां पे देखो फर्स्ट वाली वैल्यू किसकी होती है, एक्स की, दूसरी वाली वैल्यू वाई की होती है। तो एक्स पे माइनस टू जाना है और वाई पे हमें माइनस थ्री जाना है। एक्स देखो कहां है, ये रहा, एक्स पे चलेगा ये भाई माइनस टू, ये वाला पॉइंट हो गया हमारा, हो गया ना एक तरीके से। अब वाई पे कितना जाना है बच्चों, माइनस थ्री। वाई किधर है, नीचे की तरफ, तो हमें इसके सामने नीचे की तरफ माइनस थ्री के सामने पहुंचना है। तो इस पॉइंट पे पहुंच गए, तो ये हमारा पॉइंट हो गया minus two comma minus three.
लोकेट कर लोगे ना ऐसे। अब और कोई पॉइंट ले लेते हैं, मान लो हमने ले लिया भाई फोर कोमा माइनस फाइव। इसमें देखो x पॉजिटिव है, y क्या है नेगेटिव, कौन से क्वाड्रेंट में होगा, फोर्थ वाले में। X पॉजिटिव y नेगेटिव, क्या है हमारा फोर कोमा माइनस फाइव। पहले x एक्सिस पे फोर देखो, ये रहा। अब y पे हमें माइनस फाइव जाना है तो नीचे जाना पड़ेगा नेगेटिव पे, इसके सामने चले जाओ माइनस फाइव के सामने, ये पहुंच गए ऐसे। तो ये वाला पॉइंट जो होगा वो क्या हो जाएगा हमारा फोर कोमा माइनस फाइव। पता चल गया। ऐसे ही मान लो आपको ऐसे जाना हो, माइनस फाइव कोमा थ्री पे जाना है, तो ये कौन से क्वाड्रेंट में आएगा हमारा सेकंड में। आपको खुद से लोकेट करके देखना है। और बता देता हूं, फोर कोमा वन लोकेट करके देखना है, minus three comma minus two locate करके देखना है, minus four comma minus seven locate करना है, minus seven comma two locate करना है, और हमने भाई वन कोमा माइनस सिक्स लोकेट करना है। ये सारे पॉइंट लोकेट करके देखना, आपको एग्जैक्ट मतलब पता चल जाएगा कि किस प्रकार से हमें ग्राफ में पॉइंट को लोकेट करना हो। क्लियर? ये होमवर्क है आपका। चलें अब क्वेश्चंस पे। अब क्वेश्चन नंबर वन देखो बच्चों क्या दे रखा है, सिंपल सा क्वेश्चन है। How will you describe the position of a table lamp on your study table to another person? अब भाई क्या करना है, आपने क्या कर रखा है, अपनी स्टडी टेबल के ऊपर एक लैंप लगा रखा है, आपको किसी दूसरे पर्सन को उसकी एग्जैक्ट लोकेशन बतानी है। तो भाई हर एक बच्चे के अलग अलग टेबल पे लोकेशन हो सकती है लैंप की, तो ऐसा नहीं है कि आपको अपनी NCERT के साथ आंसर मैच करना है, ऐसा बिल्कुल नहीं है, रट्टा नहीं मारना है। आपको कोई भी अपने पास से एक टेबल बना लेनी है एग्जाम्पल के तौर पे, उस पे एक लैंप रख देना है। अब इस लैंप की लोकेशन देखो, ये एक्स एक्सिस हो गई, ये हमारी क्या हो गई वाई एक्सिस। तो एक्स एक्सिस पे कितना डिस्टेंस है ये देखो ध्यान से बच्चों, 15 सेंटीमीटर है ना, तो ये हमारी लोकेशन क्या हो जाएगी, ये वाली 15 सेंटीमीटर। एक्स एक्सिस में 15 और वाई में देखो कितना डिस्टेंस है 25, तो ये कितनी हो जाएगी 25। तो यहां पे लोकेशन क्या हो गई हमारी, लोकेशन ऑफ लैम्प क्या हो जाएगी बच्चों, पहले x की वैल्यू लिखेंगे कितनी थी 15 और y की कितनी है 25, तो 15 कोमा 25 क्या हो गया हमारा आंसर। बस। अब मान लो आपको ये वाली लोकेशन पसंद नहीं है, सर मेरा टेबल पे तो और कहीं लिखा हुआ है, मान लो ये पोजीशन हो गई, यहां पे आपने एक लैंप बना दिया भाई, ये हमारा लैंप हो गया सर, इसकी लोकेशन आपको डिफाइन करनी है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, इस पॉइंट की ध्यान से देखो, ये यहां पे इस तरफ कितना है और इस तरफ इतनी हाइट पे कितना है, ये मान लो क्या है 10 सेंटीमीटर और ये क्या है 5 सेंटीमीटर। तो एक्स एक्सिस के पे क्या हो गया 10, वाई पे कितना हो गया 5, तो यहां पे हम इसको कैसे लिख देंगे 10,5 लिख देंगे, ये आंसर भी हो गया। कोई भी लोकेशन अपने पास से बना सकते हो, आपकी मर्जी है, ठीक है, इस प्रकार से डिफाइन करेंगे। अब इसका लास्ट क्वेश्चन देखो बच्चों क्या है।
बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज रहते हैं इस क्वेश्चन में, बड़ी लंबी स्टेटमेंट दे रखी है, घबराने की जरूरत नहीं है, एक एक लाइन को ध्यान से समझेंगे। क्या है भाई, a city has two main road which cross each other at centre of the city. किसी शहर के अंदर दो रोड है भाई, मेन रोड है, जो सेंटर ऑफ द सिटी में क्या करते हैं, आपस में एक दूसरे को कट करते हैं, क्रॉस करते हैं, एक दूसरे के आर पार जाते हैं, मतलब वो चौराहा बनाते हैं। आगे क्या कहा है, these two roads are along the north south and east west direction. अब ये जो दोनों रोड है ना, एक तो है नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में, एक है ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में। बस यहीं तक आ जाओ। सबसे पहले मैंने क्या किया भाई, एक एक्स एक्सिस बना ली, एक वाई एक्सिस बना ली। देखो कौन सी वाली है, ये वाली, जिस पे मैं थोड़ा सा ब्लू ये येलो कलर कर रहा हूं भाई, ध्यान से देख लेना, आपको अच्छे से आइडेंटिफाई हो जाएगी। दिख गई? ये हमारी क्या होगी, ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन, मतलब एक्स एक्सिस, ठीक है। एक हमें नॉर्थ साउथ में बनानी है, ये बनी हुई है, तो इस पे भी एक बार येलो मार्क कर लेते हैं। तो ये हमारी क्या हो गई भाई, नॉर्थ साउथ डायरेक्शन, और ये हमारी क्या हो गई, वाई एक्सिस। एक तरीके से दोनों क्या कर रही है, सिटी के अंदर कट कर रही हैं। अब आगे क्या कहा है उसने, all the other streets of the city run parallel to these roads and are 200 metre apart. अब और बाकी के रोड है ना जो, वो इन दोनों रोड के पैरेलल बने हुए हैं और हर एक रोड में 200 मीटर का डिस्टेंस है। मतलब जैसे मान लो भाई ये लोकेशन थी हमारा, ये रोड था, तो इसके पैरेलल सारे के सारे रोड हैं और बाकी, और हर एक रोड में कितना कितने का अंतर है, 200-200 मीटर का, 200 मीटर का डिस्टेंस है। These are five streets in each direction using 1 centimetre equal to 200 metre. हमें क्या करना है, एक सेंटीमीटर को 200 मीटर मानना है और हमें पांच रोड दोनों डायरेक्शन के पैरेलल बनाने हैं। तो हमने क्या किया भाई, ये हमारी नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट थी, इसके पैरेलल बना दिया पहला road, second street, third, fourth, fifth street. ऐसे ही हमने वर्टिकली बना दी first, second, third, fourth, fifth street. आपस में ये कहीं ना कहीं एक दूसरे को कट कर रही है। पहली वाली के नंबर लिख दिया भाई वन टू थ्री फोर फाइव, ऐसे ही वर्टिकल लिख दिया वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। आगे क्या कहा है उसने, draw a model of the city in your notebook, बना दिया भाई। Represent the road and street by single line. Road और स्ट्रीट को हमने क्या करना है, एक सिंगल लाइन से रिप्रेजेंट करना है, जो कि हमने कर दिया। दीज आर मैनी, दे क्या है, there are many cross streets in your model, a particular cross street is made by two street. जो पर्टिकुलर क्रॉस स्ट्रीट है ना, क्रॉस का मतलब एक दूसरे को कट करने वाली है, वो दो लाइनों से मिलकर कट कर रही हैं। देखो ध्यान से, ये वाली लोकेशन देख लो बच्चों, इस पे पांचवी फिफ्थ स्ट्रीट और फर्स्ट वाली स्ट्रीट क्रॉस कर रही है या नहीं कर रही है। कोई और ले लो, ये है टू और फाइव, दूसरी और पांचवी स्ट्रीट क्रॉस कर रही है, इसको थर्ड और फोर्थ स्ट्रीट क्रॉस कर रही है, इसको फोर्थ और थ्री कर रही है। तो कैसे देखेंगे यहाँ पे, इधर देख लो, ये फोर आ गया और ऊपर जाएंगे तो थर्ड आ गया, तो ये फोर और थ्री पोजीशन हो गई। ऐसे दे रखी है हमें सारी की सारी, और इसमें हमें एक पोजीशन को टू फाइव से डिनोट करके दिखा रखा है कि हम क्रॉसिंग ऑफ स्ट्रीट को टू फाइव से डिनोट कर रहे हैं।
इसकी हेल्प से हमें क्या करना है भाई, using the conversation find how many cross streets can be referred to as four comma three. तो फोर कोमा थ्री पे कितनी क्रॉस स्ट्रीट्स हैं। ऐसे ही how many cross streets can be referred to as three comma four, तो थ्री कोमा फोर पे कितनी क्रॉस स्ट्रीट्स हैं। तो हमने सबसे पहले क्या करना है, फोर थ्री और थ्री फोर को लोकेट करना है। तो ये तो हो गया भाई हमारा फोर कोमा थ्री, ये वाली लोकेशन, और थ्री कोमा फोर हो गई ये वाली लोकेशन। तो क्रॉस स्ट्रीट कितनी हुई इन दोनों पॉइंट पे, एक ही तो है, क्रॉस तो एक ही बन रहा है ना दोनों का, तो एक ही हमारा क्रॉस होगा। और लाइन कितनी यूज हुई है यहां पे, कितनी स्ट्रीट्स यूज हुई हैं, टू स्ट्रीट्स आपस में एक दूसरे को क्रॉस कर रही हैं। बस ये आंसर आपको लिखना है, आंसर आ गया। बस आपको कंफ्यूज करने के लिए दे रखा है, ये एग्जाम में नहीं आएगा, बस ये आपको चेक करने के लिए है कि क्या आपको लोकेशंस के बारे में पता है या नहीं पता है। ठीक है, पता चल गया, कोई दिक्कत नहीं है। चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर करना, ज्यादा से ज्यादा शेयर करना। नेक्स्ट वीडियो में एक्सरसाइज 3.2 कवर कर लेंगे और साथ में करेंगे एग्जाम्पल्स। तो बच्चों में, अपने फ्रेंड्स में जरूर शेयर कर देना। Love you students, thank you students.